दोस्ते दोस्तों आज हम खड़े हैं इंडियन पिकप ट्रक के पास तो जो अभी हमारे सामने यहां पर देख सकते हैं ना बोलोरो पिकप मैक्स में CT 3000 VXI लग गई है मैं बात करते हैं सबसे पहले इस गाड़ी की मॉडल की तो यह टोटल तीन मॉडल में आता है एक में मैं सा चीज़ आप देखेंगे ना यह आपको सिंगल केविन में मिलता है लेकिन अगर आप चाहते हैं कि हमारा कार्गो वड़ी भी हो गाड़ी में और डूल केविन के साथ हो तो आप बोलोरो का कैमफर में जा सकते हैं जिससे देख सकते हैं कि आपका स्टाप भी लोग अंदर म भी मिलता है सेम कॉन्फिग्रेशन के साथ अगर जाते हैं तो टोईटा में एक हाइलक्स आता है जो कि थोड़ा सा भाई प्रीमियम नेस दिखाता है 45 लाग का वो गाड़ी है एक शरूम प्राइस है और पर जागा आपको 47 लाग रुपए की लेकिन वहीं बात करते हैं यह इसके साथ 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 तीन लोगों का बैटने का है जबकि महिंदरा के अलावा असोक लीलेंड का जो बड़ा दोस्त है उसमें आप साथिफाइड दी प्लस टू बैट सकते हैं बाकि इसके अलावा कोई भी गाड़ी नहीं है ट्रॉटा युद्धा में भी बात कर दिया हुआ है लेकिन company के तरफ से verify नहीं है कि आप d plus 2 ही बैठ सकते हैं इसके साथ 80 km per hour पे इसका speed जो है वो lock हो जाता है भाई लोग बहुत लोग कमेंट करते हैं कि इसका एक demerit है 80 पे lock कर देता है तो यह demerit नहीं है यह आपका safety के लिए है कि आप 80 से ज्यादा speed नहीं जा करेंगे कि इसका जो आया वह यहां पर थोड़ा सा छोता है in comparison to 2.2 2.2 में थोड़ा सा बड़ा मिलता है बाकि फ्रेंट में यह देख सकते कुछ इस टाइप के एक washer आपको यहां पर मिलता है जो कि सिंगल में वाशर मिलता है जो वाइपर मिलता है अब बात कर लेते हैं गा दूसरा चीज ना इसका जो headlight है वो आपको hellos and best headlight मिलता है और भाई top model है तो इसमें आपको यहां पर देख सकते हैं cornering light भी मिलता है cornering light मिलेगा इसके साथ साथ यहां पर आपको indicator का भी option इस गाड़ी में मिलता है लेकिन एक demerit है इस गाड़ी में top model होने के बावजूद भी fog light का setup नहीं मिलता है और यह जो चीज देखें यह fully metal का मिल जाता है इसके साथ आजाते हैं इस साइट से तो यहां पर देखेंगे तो यहां पर देखेंगे तो corner light indicator मिल जाता है अब finally बात करते हैं इस गाड़ी का front का tire size क्या है तो यहां पर आप देखेंगे 195 और 15 इंच का आपको front का tire size देखने को मिल जाता है और front का suspension का travel गैपिंग है यह भी काफी सांदार आपको यहां पर मिल जाता है टोटल front की suspension की बात कर लेवे तो छे कमानी पट्टों के साथ आपको front की suspension आप यहां पर देख रहा हूंगे छे कमानी पट्टे के साथ इसके front की suspension मिलाती है जो की rigid lift spring type के front के suspension मिलते हैं इसके साथ साथ बात कर लेता है इस गाड़ी की कुछ best features ना तो सबसे पहले मैं आपको यहां पर features दिखाऊ ना तो इस गाड़ी में आपको warranty सबसे पहले warranty कितना मिलता है तो टोटल तीन साल का warranty मिलेगा और एक लाख किलोमेटर का warranty मिलता है इसके साथ साथ तीन साल 90,000 किलोमेटर तक का free preventing maintenance की facility भी महिंद्रा आपको offer कती है यह खुद महिंद्रा के तरप से मिलत आपके पास अगर गाड़ी है आपको तीन साल 90,000 किलोमेटर तक का free preventing maintenance की facility company प्रोवाइट करा देती है इसके साथ finally अब मैं बात कर लेता हूँ कि इस गाड़ी की overall length कितनी होने वाली है तो कि सबसे पहले मैं बात करूँगा कि cargo body की क्या length है लेकिन उससे पहले आप यह जग साथ wheelbase यह चक्का से यह चक्का की beach की जो यह distance है वो कितना है तो यह आपको 350 mm की इस गाड़ी की wheelbase मिलती है और वहीं बात कर लेते है ground clearance की तो आप यहाँ पर देखेंगे 170 mm का इस गाड़ी में आपको काफी संदर ground clearance मिल जाता है वहीं पर यह CT 3000 VXI का model है उसका जो payload capacity है वो 1300 kg का आपको इसका payload capacity भी देखने को मिल दाता है वहीं बात करते हैं कि इस गाड़ी की gross weight कितनी है तो भाई सब इस गाड़ी की gross weight है वो total 2800 kg की gross weight है और मैं बात कर लेता हूँ उस गाड़ी के engine के बारे में तो सबसे पहले आपको मैं engine एक बार खोल कर दिखा देता हूँ यह की बात कर लेवे तो 2.5 लेटर में diesel engine मिलता है चार cylinder के साथ जो की 65 bhp की power produce करती है 300 rpm और 195 newton meter की maximum torque produce करती है 1400 से 2000 rpm इसके साथ साथ अब बात कर लेते हैं हम इस गाड़ी की fuel tank की capacity पे तो आ जाते हैं सबसे पहले cargo body में और fuel tank की capacity की मैं बात कर लो तो यहां पे आपको 45 लेटर क fuel tank की capacity भी आपको इस गाड़ी भी मिल लागी rear की suspension की बात कर लेवे तो 9 कमानी पट्टे के साथ आपको rear की suspension मिल लागी और यहां पर इसका चेचिस देख सकते हैं तो इस टाइप का आपको single frame में इसका चेचिस यहां से मिल लाता है और यह total 2 variant में मिलता है एक चेचिस के इस क्या है तो सबसे पहले चोड़ाई देख लेते हैं तो यहां पर आप देखिए पांच फिट पांच इंच की इसकी डाला की चोड़ाई है और यही पीछे से बात करें तो यह देखे चार में आपको दो reverse parking sensor भी मिल लाते हैं और भाई जब commercial गाड़ी है तो red sticker मिल लाती ह हमिलेगी एक आपको square wheels आपको वहीं पीछे मिल जाता है pocket delivery नॉर्मल बहुत की देखने को मिल जाती है इसके साथ अब आज आता हैं cargo body की लेंध के बारे में तो यहां पर cargo body की जो वो आठ फिट दो इंच की इसकी कारगो बाड़ी की लेंथ देखने कुम मिलेगी तो कि काफ़ी बहतरीन काफ़ी सांदार है और इस गाड़ी में अब आपको IMAX टेकनलोजी भी मिलता है अब उस IMAX टेकनलोजी में होता क्या है कि आपको IMAX टेकनलोजी के थुरू GPS मोबाइ ट्रेकिंग मिलता है डीजल अलर्ट मिलेगा जियो फेंसिंग मिलेगा रूट प्लैनिंग मिलेगा वहिकल हेल्थ मॉनिटरिंग मिलेगा वहिकल हेल्थ मॉनिटरिंग बोलने का सेंस के आपका गाड़ी अभी सर्विशिंग का जरूत है या नि वो चीज आप अपने फोन से तरीब लिए आप अपने गाड़ी को ctrl कर सकते हैं अब बात करते हैं इस गाड़ी की extra room price क्या होने वाली है तो % 9,00,000 ही आस पास इस गाड़ी की extra room price हमारे यहाँ जहां जारखण में देखने को मिलेगी और यहाँ पर यहाँ ऑपर डेख सकते हैं न मैक्स मंदब सबसे ज्यादा आप्निसमक्रिण इसके कुछ पर्फंचनान करें साथा आपको यहाँ तरफिवरा से में कि सुरक्षा के नाम से जानी जाती है इसके एंटिर के वैसा arts फंक्षन नहीं वो डिजिटल कर दिया बाकी यहां पर डिजाइन है वो सारा से में कहीं से कोई एर इवेंट नहीं है लगता है कि एर इवेंट है लेकिन एर इवेंट नहीं है CT 3000 VXI का बैस मिल जाता है बाकी स्टेरिंग अंदर में देखे ना तो से स्टेरिंग मिलते हैं पावर स्टेरिंग आपको यह गाड़ी मिलेगा और यह जो मिटर कंसोल देख रहे हैं यह आपको फुली डिस्टेर निलता है तो खैर अभी की है नहीं हमारे पास अल्रेडी हमने बहुत सारे वीडियो इस गाड़ी के बना दी है तो आप डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक लगा दूँगा आप वहां जाके वीडियो उसको देख सकते हैं बाकी अगर चलाने के बावजूद भी ड्राइबर अगर रिस्ट करना चाहिए तो वह काफी आसानी से यहां पर रिस्ट कर सकता है इसके साथ आई-र-व्य-म की बात करें तो नॉर्मली आपको यहां पर आय-ई-र-व्य-म देखने को मिलेगी और यहां पर देखेंगे ना तो य आपको काफी comfortable यहां देखने को मिलता है, एक light आपको यहां पर मिलता है, और यह mirror आपको यहां से मिलेगा, जिससे आप अपने आसानी से cargo body को देख सकते हैं, बाकि यहां पर वाइजर की मैं बात के लो, तो वाइजर नॉर्मल में ही वाइजर मिलता है, उस एड भी आपको न वाइजर के साथ आपको यहां पर इसका gear देखने को मिलेगा, तो भाइज यह तो होगा इस गाड़ी के final detail, बाकि वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके बताएगा, चैनल पर पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब करके वेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, चली मिलते नेक्स डे, नेक्स वीडियो के साथ, तब तके लिए धन्यवाद, जै हिंट, जै भारत, वन्दे मात्रम